इसनली मैंने बनाई करहाई मश्रूम, तो सबसे पहले मश्रूम को अच्छे तरीके से धो लेंगे, और इसको थोरा सा रगर-रगर के धोना पड़ते हैं, ताकि जो काला पाने इसका वो निकल जाए, और थोरा सा कभी-कभी उपर वाला पार्ट मैं छील देती हूँ, कभी- जो लेयर होता है, उसको हटा देती हूँ, फिर उसके बाद लिया पैन, उसमें डालेंगे, तीज पत्ता, क्लोव, इलाइची, और हलका सा दाल-चीनी, फिर दाल दिया थोरा सा ब्लाक पेपर, और उसमें डाला प्याज, हरी, मेर्च, थोरा सा मैने बादा भी गोया था उस थोरा सा ठंडा कर लेंगे, और उसके बाद उसमें हलका सा पानी डाल कर इसका अच्छा सा स्मूध सा पेस्ट बना लेंगे, तो इस तरीके से ये रेडी था, उसके बाद हम सेम पैन में लेंगे, थोरा सा ओयल, तोरा सा मैने डाल इसमें जीरा, और उसके बाद वो मसाला ड यह खाल गवार लाल मेश पाुडर्स बार सो बार टेस्ट के अकॉरडिंग नमक उसके बाद अच्छी चाहिए से को पकाना है और अच्छी तरीके से इसको में तो और निकल जाए तब तक पकाना है तो मैंने इसको ढख कर रखा था और वीच इनल रहें चुछ रहताए तो बड़ पातों ऑप नुपूल यह दोपने लगेगा दिया है इस सबसे पहले अच्छे से मिक्स कर लें चला लेंगे और फिर उसके बाद यहने मशरूम कट करिके रखा था उसको अब इसमें डाल देंगे और मश्रूम खुद पर अपना पानी छोड़ता है तो उसमें भी वह अच्छे से पानी छोड़ेगा और अच्छे से पकेगा तो इसमें और कोई पानी उपर से अभी आड़ नहीं करना है इसको अच्छी तरीके से मिला देंगे मश्रूम और मसाले को और उसके बाद इसको ढ तो यहां पे आलमस्स सूख चुका है थोड़ा समय पानी डाला ताकि थोड़ा साइस का ग्रेवी हो जाए यूंकि बहुत ड्राई हो चुका था उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज मैंने से कट कर लिया था और कैपसिकम भी तो करहाई पनीर करहाई मश्रूम जो भी करह ड्राइब पकाया यह अलमस्ट रेड़ी है बहुत टीस्टी बनी थी मसालों को अच्छे बूनेंगे तो बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इसका तो मैंने पहली पर बनाया था करहाई मश्रूम बहुत ही टेस्टी बना था यह और दिखने में भी बहुत अच्छा लग र कर दो केश्छा स्वाद.